असलाम लेकूम, मेरा नाम आमना उस्मान है, यह जो सुबा से स्पैट चल रहे है, ट्विटर पे और सोशल मीडिया में पूरी यह जो पूरा उद्मा खान का ट्रेंड कर रही है, इस के से हवाले से मैं दो तीन बातें क्लारिफाय करना चाहती हूँ, सबसे पहले जो मैं क्ला रियास हुसेट हमें क्लियर करना चाहती हूँ, जो उनको मले क्लियास को मलाइन करने की कोशिश कर रहे है, वह सिर्फ पैसे लेने क्लिए यह सब कररें है, उन्हें हमें अप्रोच भी किया, कि लड़कियों को पैसे दे दें तो यह सारा मामला बंद हो जाएगा विच वी व यह जो बात हुई है कि मैंने किसी की घर के अंदर बार्जिन किया है और जिस तरह मैंने रियक्ट किया है इस वस नॉट देर हाउस दिस वस माई हस्बंड अदर हाउस विच आफ ओलोड इम टू तो बेसिकली यह मेरे हस्बंड का दूसरा घर था जहां पर घुसने का मेरा हर हक है यह उन लड़कियों का घर नहीं था मेरी तेरा साल की शादिशोदा जिंदगी को बचाने के लिए मैंने इस लड़की को रिपीटेड वर्निंग दी थी इस से पहले मैंने रिपीटेड वर्निंग दी थी मेरा एक यारा साल का बच्चा है इस सब की उलादे हैं और जो औरते इस सब से गुजर रही है लेकिन कंप्लेटी अंडर्स्टैंड वाइफ गोस थू and how hard she tries to go till the last point to save her marriage but I know मेरे husband की सबसे बड़ी गलती है I know he is the person who is to be blamed the most उसको तो मैंने छोड़ दिया बात यह है कि यह जब वहाँ पर मैंने को follow करके पहुंची तो यह कह रही थी जहाम में तकाफ से उठी है यह कौन सा इतकाफ है जिस पे तीन दिन लगातार यह मेरे husband को रात को मिलती रही है लगातार मेरे पास proof है यह इतकाफ है बैटी साड़े दस बजे इतकाफ से उठी है साड़े यारा बजे वहाँ पे cocaine की लाइने और शराब हो रही थी आपने अगर वीडियो देखी है तो आप सबने जो के वाइरल होई चुकी है आप सबने देखा होगा कि इनके उपर कोई kerosene oil नहीं गिर रहा यह वही शराब गिराई है इनके उपर जो यह शराब बैठकर पी रही थी हसान खान न्याजी is doing all this just because he has an illicit relationship with हुमा खान who is the sister of उस्मा खान सिरफ अपनी गर्फरेंड को बचाने के लिए और खोश रखने के लिए और सिरफ उनके लिए कुछ पैसे बनाने के लिए यह पूरा publicity stunt है मैं सिरफ आप लोगं को यह clarify करना चाहती हूँ कि उनका मलक रियास से कोई लेना देना नहीं है I literally failed to